नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है अपने YouTube channel learn invest and earn में। और आज का जो video है ये है वीकेंड का video. तो जैसे आप सभी लोग जानते हैं जो हमारे रेगुलर फॉलोअर्स हैं, वीकेंड का video मतलब हम लोग आ, कुछ ऐसे स्टॉक्स चुनते हैं आ, जिनके ऊपर हम लोग एक टेक्निकल एनालिसिस करते हैं पूरा डिटेल में, स्टॉक की चाल किस तरह से रही है पास्ट में, आगे स्टॉक किस तरह से परफॉर्म कर सकता है, technical charts पे वो किस तरह के पैटर्न्स बना रहा है, ये हम डिटेल में डिस्कस करते हैं। तो हर वीकेंड आपको एक से दो ऐसे वीडियोस मिलेंगे जो हम लोग डिटेल में डिस्कस करते हैं। लास्ट वीक हमने डिस्कस किया था बाटा के ऊपर, उसके पहले हम डिस्कस कर चुके हैं इन्फोसिस, HPCL, उसी तरह Asian Paints. तो अगर आप लोगों ने ये स्टॉक्स मिस किए, ये वीडियोस मिस किए हैं, इनका टेक्निकल एनालिसिस मिस किया है, तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप जाके उन्हें देखिए और आपको इससे डेफिनेटली कुछ ना कुछ नया सीखने को मिलेगा और आपको इससे बेनिफिट भी मिलेगा। तो आगे चलते हैं सीधा आज के टॉपिक के ऊपर। आज का जो स्टॉक है उसके ऊपर हम लोग देखते हैं कि technical charts पे वो हमें किस तरह से लग, लग रहा है और उसमें किस तरह के आगे की चाल बन सकती है। तो आज का जो स्टॉक हमने शॉर्टलिस्ट किया है ये है JSW Energy. इस स्टॉक के बारे में हमने अपने प्रीमियम ग्रुप पर आ, मैं कहूँगा दो एक दो तीन हफ्ते पहले भी पोस्ट किया था, जहां पर हमने उन्हें बाइंग की रिकमेंडेशन दी थी और वहां से स्टॉक काफ़ी अच्छा खासा रिटर्न दे चुका है। लेकिन मुझे लगता है अभी भी स्टॉक में काफ़ी पोटेंशियल है यहाँ से भागने के लिए। अगर आप हमारे रेगुलर फॉलोअर हैं और अगर आप हमारे टेलीग्राम से जुड़े हुए हैं तो मैंने ये स्टॉक एक हफ्ते पहले टेलीग्राम पर भी दिया था पोजिशनल बाइंग के लिए, जहां पर मैंने इसमें अच्छे खासे 90-95 के टारगेट्स दिए थे, जो अभी हमें अचीव होते नजर आ रहे हैं। अचीव लास्ट इनफैक्ट हो चुके हैं लास्ट वीक, बट उसके बावजूद भी इसमें काफ़ी अच्छा एक पोटेंशियल बचा हुआ है। हम लोग डिटेल में देखते हैं कि क्या है ये। तो पहले स्टार्ट करते हैं वीकली चार्ट से। तो वीकली चार्ट्स पे देखिए, मैं आपको इसको एक्सप्लेन करने का ट्राई करता हूँ। वीकली चार्ट्स पर यहाँ पर एक ब्रेकडाउन सॉरी ब्रेकआउट था, क्लियर कट ब्रेकआउट था, और वो लेवल जो था ब्रेकआउट का वो करीब करीब इस लेवल के आसपास था। तो यहाँ पर एक ब्रेकआउट एक्सपेक्टेड था। ये ब्रेकआउट जैसे ही स्टॉक ने दिया है, देखिए ये मल्टीपल टाइम्स इसने यहाँ पर टेस्ट किया था, ये इसके लिए एक रेजिस्टेंस करके आ, आ रहा था इसके पहले। तो अगर आप डेली चार्ट वीकली चार्ट्स पे देखेंगे तो देखिए ये एक रेजिस्टेंस है, इसके लिए एक अच्छा खासा रेजिस्टेंस जोन था। मल्टीपल टाइम्स इस लेवल के आसपास तक इसने रेजिस्टेंस लिया है। देखिए अगर यहाँ भी अगर मैं इसे एक्सटेंड करता हूँ तो ये भी एक रेजिस्टेंस है। जैसे ही इसने इस रेजिस्टेंस को ब्रेक किया है, देखिए यहाँ पर यहाँ पर इसने मल्टीपल टाइम्स, मैं कहूँगा कि तीन से चार हफ्ते कंटिन्यूअस इसी जोन में आ, अपने आप को होल्ड कर रहा था। ये जोन था वो 77 सेवेंटी से लेके सेवेंटी सेवन के बीच में ये एक जोन था जो इसने होल्ड किया अपने आप को। ये देखिए, ये कैंडल पे देखेंगे आप, इसने अपने आप को होल्ड किया है करीबन पाँच से छह हफ्ते और फिर इसने ब्रेकआउट दिया है। जब यहाँ पर ब्रेकआउट आया है तो वॉल्यूम देखिए क्या बेहतरीन वॉल्यूम यहाँ पर जनरेट हुआ है, उसकी वजह से यहाँ पर एक अच्छा खासा मोमेंटम ऊपर की तरफ जाते हुए नजर आया है। तो हमने जब प्रीमियम ग्रुप पे आपने कहा था तो हमने ये इस कैंडल फॉर्म होने के पहले यहाँ पे कहा था कि यहाँ पर नजर बना के चल सकते हैं, ब्रेकआउट यहाँ पे आ सकता है और अगर ब्रेकआउट आएगा तो यहाँ पर अच्छा खासा आपको एक 85 टू 90 रुपीज तक के आपको टारगेट्स मिल सकते हैं। अब वो टारगेट्स आ चुके हैं, लेकिन अभी भी हमें यहाँ पर क्यों लग रहा है कि इसमें अच्छा खासा पोटेंशियल है, वो मैं आपको अभी एक्सप्लेन करता हूं। अगर आप देखेंगे कि ये ब्रेकआउट के बाद, थोड़ा मैं इसको जूम करता हूं, आपको समझने में थोड़ा आसानी होगी। तो ब्रेकआउट के बाद देखिए स्टॉक ने किस तरह से परफॉर्म किया हुआ है। ब्रेकआउट दे दिया स्टॉक ने और ब्रेकआउट के बाद स्टॉक वापस से नीचे आया रिट्रेस करने के लिए और अब स्टॉक ऊपर जाने के लिए तैयारी कर रहा है। इसका मतलब क्या है, देखिए कोई भी स्टॉक जब किसी भी, फॉर एग्जांपल ये हमारा ब्रेकआउट है, यहाँ से स्टॉक अगर वन वे निकलता है तो उसको वापस से नीचे आता है और फिर वो ऊपर जाता है। तो ये जो ब्रेकआउट का लेवल होता है यहाँ पर वो अपने आप को टेस्ट करता है। अगर कोई भी स्टॉक इस ब्रेकआउट लेवल के पास होल्ड करे और फिर ऊपर की तरफ मूवमेंट दे तो इसका मतलब स्टॉक में काफी अच्छी स्ट्रेंथ है, बायर्स काफी यहाँ पर एक्टिव हैं और इस लेवल को वो लोग भी देख रहे थे कि इस लेवल को ये किस तरह से होल्ड करता है। अब हम लोग अगर JSW Energy में देखेंगे तो यहाँ से स्टॉक निकला, एक विक्स बना, ऊपर सेलर्स आए, वापस से स्टॉक नीचे आया, फिर एक और बार अटेम्प्ट किया, फिर विक्स आया, फिर ये, लेकिन स्टॉक ने देखिए ये जो ब्रेकआउट का जो 77 78 का जो जोन है, जो 78 का जोन है, ये जोन को इसने क्रॉस नहीं किया नीचे की तरफ और यहीं से स्टॉक अपने आप को होल्ड कर रहा था। अगर इस वीक के हम लोग क्लोजिंग देखेंगे तो इस वीक की क्लोजिंग जो है वो पिछले वीक से ऊपर है, मतलब अब धीरे धीरे करके इस लेवल के आसपास बायर्स एक्यूमुलेट हो रहे हैं और यहाँ पर स्टॉक अभी एक बार रिट्रेस होने के बाद फिर ऊपर जाने की आ, कोशिश कर रहा है। अब थोड़ा हम लोग पीछे चलते हैं और अब अगर यहाँ से स्टॉक निकलेगा तो आप कहेंगे कि ये 90 का टारगेट जो आप पता वो हो गया है, तो अब आप हमें ये स्टॉक को क्यों रिकमेंड कर रहे हैं? तो देखिए एक और चीज है कि स्टॉक वन वे कभी भी नहीं चलता है। यहां से रिट्रेसमेंट होने के पीछे एक और रीजन था और वो रीजन था कि स्टॉक का ये जो जोन है ये एक इसके लिए हर्डल था इन पास्ट। पिछले टाइम स्टॉक जब यहां से गिरना स्टार्ट हुआ था, मैं आपको दिखाता हूं थोड़ा सा पीछे से, देखिए यहां से स्टॉक गिरना चालू हुआ तो स्टॉक यहां से आया और स्टॉक ने इसी लेवल के आसपास रेजिस्टेंस लिया, फिर स्टॉक नीचे आया, फिर स्टॉक ऊपर गया यहां तक। तो इसने इस टाइम जब रेजिस्टेंस क्रॉस किया तो देखिए दो से तीन हफ्ते तक स्टॉक यहीं पर रुक रहा था और एक ही कैंडल में जब स्टॉक ने ये वीकली चार्ट्स पे जब क्रॉस किया तब मोमेंटम आया है। उसके बाद स्टॉक नीचे आया, यहाँ स्टॉक ने अपने आप को होल्ड किया, फिर इसको यहाँ पे टेस्ट किया। तो ये जो लेवल है, अब इस क्रूशियल लेवल के बाद जो अगला रेजिस्टेंस स्टॉक के लिए बनता है वो ये लेवल बनता है और वो लेवल आता है करीब करीब 85 से 90 रुपीस के बीच में। ये 85 से 90 के बीच में जो स्टॉक का रेजिस्टेंस बन रहा है ये स्टॉक को एक ब्रेकआउट की तैयारी देने के लिए है। वॉल्यूम्स काफी अच्छे बिल्ड हो रहे हैं यहाँ पर और वॉल्यूम्स के साथ साथ प्राइस एक्शन अच्छा खासा हो रहा है।
अब ये है वीकली चार्ट्स पर। अब इसके आगे किस तरह की हम चाल एक्सपेक्ट कर सकते हैं, तो इसके आगे अगर मैं थोड़ा सा इसको और जूम आउट करूं, थोड़ा और लंबे अवधि पर हम लोग देखते हैं, तो यहां से अगर स्टॉक निकलता है 85 से 90 रुपीस के बीच में अगर स्टॉक आप एक्यूमुलेट करते हैं और यहां पर अगर आप स्टॉक आपके डायरेक्शन में आपके हमारे एनालिसिस के साथ साथ चलता है, तो जो नेक्स्ट टारगेट है जो मैं बना के चल रहा हूं वो है करीब करीब 96 से 100 तक। 96 टू 100 ये हमारा नेक्स्ट टारगेट होगा अगर इस लेवल पर हम एक्यूमुलेट करते हैं। यहां पर हमारा स्टॉप लॉस जो होगा, अगर हम 85 87 के आसपास लेते हैं स्टॉक को, तो हमारा स्टॉप लॉस जो होगा वो होगा 75 से 77, ये हमारा स्टॉप लॉस होगा और हमारा टारगेट जो होगा वो होगा 96 से 100 के आसपास। मतलब हमारा जो रिस्क रिवॉर्ड रेशियो होगा वो वन इज टू वन होगा। अब ये तो हो गया वीकली चार्ट्स पर। अगर 96 9 से 100 तक क्रॉस करता है तो 100 देखिए एक साइकोलॉजिकल लेवल है। साइकोलॉजिकल लेवल क्रॉस होने के बाद कोई भी स्टॉक हो या इंडेक्स हो उसमें एक अलग ही अपनी चाल आती है। तो 100 क्रॉस होने के बाद अगर ये सस्टेन करता है 96 के ऊपर अगर ये निकलता है यहाँ से, फिर थोड़ा सा कंसोलिडेट करके एक बार वापस से ब्रेकआउट देगा और ये 96 97 के लेवल को होल्ड करेगा, 100 के ऊपर निकलता है तो नेक्स्ट स्टॉक के टारगेट जो नजर आते हैं वो मुझे सीधा 120 के नजर आते हैं, जो इसके ऑलमोस्ट मैं कहूंगा कि पिछले छह साल के हाइज हैं। तो दो, दो सौ, एक सौ बीस तक के टारगेट्स मुझे नजर आ रहे हैं, लेकिन इनिशियली मैं 96 टू 100 के लिए ट्रेड करूंगा। अगर वो आता है तो मैं अपना स्टॉप लॉस जो है वो 75 77 से ट्रेल करके अपने बाइंग प्राइस पे ले आऊंगा और फिर उसके बाद मेरे जो टारगेट्स होंगे वो होंगे 120 के। इन, इन टारगेट्स पर मैं नजर बना के चलूंगा एज पर वीकली चार्ट्स। अब हम लोग आते हैं डेली चार्ट्स के ऊपर। डेली चार्ट्स पे देखते हैं स्टॉक किस तरह का मूवमेंट दिखाता है और हमें इससे क्या सीखना चाहिए। देखिए JSW Energy जो है ना, ये बहुत बढ़िया स्टॉक है, आपको बहुत चीजें सिखाता है ये, स्पेशली चार्ट्स के ऊपर। तो जो जितने लोग भी टेक्निकल देखते हैं, टेक्निकल चार्ट्स के हिसाब से अपना ट्रेडिंग करते हैं या फिर स्विंग ट्रेडिंग करते हैं या फिर इन्वेस्टमेंट्स करते हैं, आ, ये स्टॉक, ये, ये चार्ट जो है इस स्टॉक का, ये आपको बहुत कुछ सिखाएगा। यहाँ पर अगर हम लोग डेली चार्ट देखें, वीकली चार्ट देखें, मंथली चार्ट देखें, हर चार्ट पे आपको कुछ ना कुछ इसमें नजर जरूर आएगा। तो अगर हम लोग यहाँ पर डेली चार्ट्स पे आते हैं तो डेली चार्ट्स पे देखिए एक बहुत ही अच्छा खासा इसमें एक ट्रेंड, ट्रेंड लाइन बन रही है और ये ट्रेंड लाइन को सपोर्ट करके चल रहा है। अब मैं थोड़ा सा इसको जूम करता हूं और जूम करके आपको दिखाऊंगा तो आ, समझने में आसानी हो जाती है। देखिए ये एक ट्रेंड लाइन बनाई है मैंने पिछले साल जून जुलाई से, ये जून जुलाई के आसपास से ट्रेंड लाइन बन रही है और ये ट्रेंड लाइन देखिए कंटिन्यूअस स्टॉक इस ट्रेंड लाइन को रिस्पेक्ट दे रहा है। देखिए यहाँ पर कंसोलिडेट किया स्टॉक ने, फिर एक ब्रेकआउट दिया, फिर कंसोलिडेट किया, फिर ब्रेकआउट दिया, यहाँ पर कंसोलिडेट किया, सपोर्ट लिया, फिर ब्रेकआउट दिया, फिर सपोर्ट लिया, कंसोलिडेट किया, ब्रेकआउट दिया, फिर ये सपोर्ट दिया, ब्रेकआउट दिया, फिर यहाँ पर सपोर्ट करके ब्रेकआउट आया।
अब देखिए यहाँ से ट्रेंड लाइन जो है वो काफी दूर हो गई है, मतलब ये वाला जो ब्रेकआउट था, ये मैंने कहा ना कि ये ये जो बहुत ही बड़ा एक रेजिस्टेंस था वीकली चार्ट के ऊपर, और मल्टीपल मंथ्स या आप कह सकते हैं साल डेढ़ साल ऊपर के पहले का ये ऑलमोस्ट एक ब्रेकआउट था, इसकी वजह से यहाँ जो ट्रेंड लाइन से दूरी है जो वो बढ़ गई है। लेकिन इसमें भी घबराने वाली कोई बात नहीं है। यहाँ पर अगर हम लोग ट्रेंड लाइन को ठीक से देखें, ट्रेंड लाइन को अगर आप ठीक से देखें, गौर से देखें, तो जैसे आपने कई बार सुना होगा, कई जगह लोग कहते हैं कि चार्ट्स बोलते हैं, और मैं पर्सनली इस चीज को मानता हूं कि चार्ट्स बोलते हैं। कैसे बोलते हैं, देखिए आप, इसमें बहुत ही अच्छा पैटर्न फॉर्म होता है। अगर जैसे आप देख रहे हैं यहाँ पर मल्टीपल टाइम्स ये सपोर्ट ले रहा है, अगर इसको आप ठीक से देखेंगे तो चार्ट एक रेंज में चलता है, एक फ्लैग बनाता है और फिर ब्रेकआउट देता है, फिर एक फ्लैग बनाता है, ब्रेकआउट देता है, फ्लैग बनाता है, ब्रेकआउट देता है। यहाँ पर फ्लैग बनाया, ब्रेकआउट दिया, यहाँ पर फ्लैग बनाया, ब्रेकआउट दिया, यहाँ पर फ्लैग बनाया, ब्रेकआउट दिया। तो स्टॉक में, इस चार्ट में देखने का नजरिया सबका अलग-अलग हो सकता है। हो सकता है किसी को फ्लैग पैटर्न दिखे, हो सकता है किसी को ट्रेंड लाइन सपोर्ट दिखे, हो सकता है किसी को ये ट्रायंगल पैटर्न भी दिखे। देखिए अभी मैं आपसे बात करते करते मुझे नजर आ रहा है कि ये एक ट्रायंगल पैटर्न भी है। ये देखिए, बहुत लोग इसको माउस ट्रैप भी कहते हैं। अगर आप देखेंगे करंटली, तो करंटली भी ये एक ट्रायंगल पैटर्न फॉर्म कर रहा है और ट्रायंगल पैटर्न का ये ब्रेकआउट भी दे रहा है। तो जहां जैसे यहां पर इस ट्रायंगल पैटर्न में ब्रेकआउट आया है, वैसे ही यहां भी ब्रेकआउट नजर आ रहा है। तो देखने का नजरिया अलग-अलग है, हम लोग किस नजरिए से देख रहे हैं, किस हिसाब से हम लोग समझ रहे हैं और स्टॉक हमें कैसा लग रहा है। वॉल्यूम वाइज देखिए यहाँ पर एक अच्छा खासा स्पाइक आया था, फिर थोड़ा सा यहाँ पर डिप आया। डेफिनेटली आना ही चाहिए, मैं कभी भी नहीं कहता हूं स्टॉक ने वन वे चलना चाहिए। स्टॉक जब भी कोई भी रेजिस्टेंस को ब्रेक करे उसके बाद नीचे उसने आके टेस्ट करना चाहिए। अगर स्टॉक में स्ट्रेंथ है तो ये निकलेगा ऊपर, अगर ये रेजिस्टेंस है स्टॉक में यहाँ आया तो ये डेफिनेटली नीचे आ जाएगा। मतलब इसका मतलब ये स्ट्रेंथ नहीं है स्टॉक में, इस स्टॉक को हमें ट्रेड नहीं करना चाहिए। मैं पर्सनली जब भी स्टॉक को पोजिशनल या स्विंग ट्रेडिंग के लिए लेता हूं तो जैसे ये ब्रेकआउट है, मैं ब्रेकआउट होने देता हूं, ब्रेकआउट हो जाए, होने के बाद जब स्टॉक रिट्रेस करता है, रिट्रेस के बाद जब ये फॉर्म करता है तो this is the exact right point to enter into the trade. और यहां पर स्टॉप लॉस आप ये जो ब्रेकआउट जो रेजिस्टेंस था ना इसके थोड़ा नीचे लगा सकते हैं, ये आपका स्टॉप लॉस रहेगा और आप ट्रेल कीजिए। देखिए फिर ये कितनी खूबसूरती से आपको एकदम बढ़िया सा प्रॉफिट देगा। इसमें मोमेंटम जो आएगा ये बहुत ही बढ़िया मोमेंटम आएगा। तो वीकली और डेली चार्ट्स पर हमें JSW Energy काफी स्ट्रांग लग रहा है। लास्ट टाइम कहीं मैंने इस लेवल के आसपास रिकमेंड किया था, 75 से लेके सेवेंटी, सेवेंटी, सेवेंटी फाइव के बीच में जो स्टॉक था, इस यहाँ जब ये पैटर्न फॉर्म कर रहा था, ये जब जब ये रेजिस्टेंस के पास आता है तब तब हम लोगों ने इसमें देखा एक अच्छा खासा ब्रेकआउट आता है। और वही चीज मैंने ऑब्जर्व की थी, मैंने कुछ इस लेवल के आसपास इसको आइडेंटिफाई किया था लेने के लिए, और मेरा टारगेट जो था उस टाइम पर वो यहाँ तक था। तो अगर आप कहेंगे कि 70 से 77, मतलब 70 से 77 सर 7 पॉइंट के लिए लिया, तो मैं देखिए मैं पॉइंट नहीं देखता हूं, मैं परसेंटेज वाइज देखता हूं।
दस परसेंट का प्रॉफिट है यहाँ पर। और ट्रेंड लाइन को कंटिन्यूअसली जुलाई से, मतलब आप देख लिए करीब करीब ये छह से सात महीना आठ महीना हो गया, आठ महीने से ट्रेंड लाइन को रिस्पेक्ट कर रहा है। तो ट्रेंड लाइन के थोड़ा नीचे स्टॉप लॉस लगा के हमने इसमें इन्वेस्टमेंट किया था। अब देखिए स्टॉक ने अच्छा खासा रिटर्न दे दिया है। अब मैं अगर आपको अपनी पोजीशन बताऊं तो मेरी पोजीशन का जो स्टॉप लॉस है वो है seventy eight rupees. Seventy eight rupees जो है वो मेरा स्टॉप लॉस है, जो पहले मेरा करीब करीब यहाँ कहीं तो भी था 68 69 के आसपास, वो मैंने ट्रेल कर लिया। लेकिन अभी भी मैं इसको होल्ड करूंगा और मैं बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंट हूं कि मुझे लगता है कि ये स्टॉक आने वाले दो से तीन महीने के अंदर अंदर 120 के लेवल तक जा सकता है। जैसे मैंने आपको पहले एक्सप्लेन किया कि इसमें बस कुछ लेवल्स हैं जो हम लोग क्लोजली ऑब्जर्व करेंगे। एक बार वो लेवल्स को ब्रेकआउट आएगा तो डेफिनेटली स्टॉक में हम लोग होल्ड करके चलेंगे। 90 के लेवल्स हैं जो 90 के लेवल्स आप नजर बना के चल सकते हैं। इस लेवल पर जिसको भी एक्यूमुलेट करना है एक्यूमुलेट कर सकता है। 90 के लेवल्स अगर ये ब्रेक करता है तो 96 टू 100 के टारगेट्स को हम लोग लेके चलेंगे। और उसके बाद अगर ये 100 पर होल्ड करता है, एक बार ये रिट्रेस करने नीचे आएगा, घबराइए मत। उसके बाद अगर बाउंस बैक देता है तो we our target will be 120 rupees. Okay friends, तो ये था आज का वीकेंड का स्टॉक एनालिसिस का video JSW Energy। अगर आपको video पसंद आया तो डेफिनेटली लाइक हिट कीजिए, क्योंकि आ, बहुत ही बेहतरीन हम लोग आपके लिए वीडियोस लेके आ रहे हैं जिससे आपको कुछ सीखने को मिले। हम लोग यहाँ पर आपको टिप प्रोवाइडर से मुक्त करना चाहते हैं। आप लोग टिप्स पे मत भरोसा कीजिए, पैसे आपके हैं, टिप प्रोवाइडर के नहीं हैं। तो अगर वो लूज करेंगे तो ही आप लूज करेंगे, टिप प्रोवाइडर कहीं भाग जाएगा। तो प्लीज किसी पे डिपेंडेंट ना रहिए, अपने पैसे, अपने मेहनत से कमाए हुए पैसे अपने को कमाना है, खुद कमाना है, अपने बुद्धि से कमाना है। भले हम थोड़ा कम कमाएंगे चलेगा, लेकिन बेहतर तरीके से कमाएंगे। ओके फ्रेंड्स, तो video अगर पसंद आए तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि ऐसे बहुत सारे और भी वीडियो आने वाले हैं। और इस वीकेंड पर एक और video आने वाला है बहुत ही बेहतरीन टेक्निकल एनालिसिस के साथ, दिग्गज स्टॉक है, मिस मत कीजिए उसको भी। Thanks for watching the video, keep learning, keep investing and keep earning.